हालो शरेंड दिस इज ग्लास टेंज मैथ क्लास मैं आज आपको इक्सरसाइज 1.2 की कुष्चिन नंबर 1 से कुष्चिन एक्स्पेंड करूंगा कुष्चिन नंबर 1 है एक्सप्रेज इच नंबर इस प्रोड़क्ट आफ इट्स प्राइम फेक्टर हमें ये बताना है कि जो है वो प्रोड़क्ट आफ प्राइम नंबर है ठीक है और पहला कुष्चिन था 140 तो जब 140 को मैं एफेक्टराइज करता हूं हम मिलता है 2 x 2 x 5 x 7 ठीक है यानि 2 का पावर 2 x 5 x 7 तो यह हमारे फेक्टराइज होता है प्राइम नंबर की रोप में सेकंड है 156 जब 156 को मैं प्राइम नंबर बनता है इसलिए हम प्राइम का प्राइम का प्राइम से कह सकते हैं इसका थार्ट पाट है 3 x 2 x 3 x 5 x 7 तो यह हमारा प्राइम का ट्राइजिशन यहां पर फार्म हो जाता है नेक्ट वन जब हम कॉशन नंबर फोर देखते हैं कॉशन बन का फॉर्थ पार्ट कॉशन था 5 005 यानि 5 2005 को जब मैं फेक्टराइज करता हूं तो फेक्टराइज पेहम मिलता है 5 x 7 x 11 x 13 यानि 5 x 7 x 11 x 13 तो यह हम कह सकते हैं कि इसका अस्वारा वैलू यानि प्राइजिशन मेथट के दूरू हम यह मिला किया यह हमारा आंसर होता है 5 x 7 x 11 तो जब 7 x 429 को मैं फेक्टराइज करता हूं तो मुझा अंसर मिलता है 7 x 19 x 23 यह हमारा फ्राइज प्राइजिशन यहां पर कम्प्लीट उठा है exercise 1.2 का है मैं question second लेता हूं है question second का आ गया है find the LCM and SCF of the following pair of integer and verify that LCM into SCF is equal to product of the two number ठीक है अब पहला question है 26 and 91 तो जब 26 को मैं factorize करता हूं तो मुझे मिलता है 2 x 13 और जब मैं 91 को factorize करता हूं तो मुझे मिलता है 7 x 13 यानि आप देखने 13 दोनों में कामन हो गया तो इसलिए हम एक है सकते हैं कि 13 हमारा कामन है बहुत condition में इसलिए SCF हमारा होता है 13 और जब हम LCM निकालते हैं तो हमें मिलता है 2 x 7 x 13 यानि 2 x 7 x 14 x 13 तो 182 ठीक है तो LCM होता है 182 अब हमें यह probe करना है कि LCM into SCF is equal to product of the two number तो अब यहाँ पर मैंने लिया नो फार LCM into SCF is equal to product of two number के बारे में जब हम बात करते हैं तो हम देखते हैं 1 LCM था 182 और SCF था 13 तो 182 into 13 is equal to product of two number तो two number क्या था 26 into 91 तो जब 182 को मैं 13 से multiply करता हूं तो मुझे मिलता है 2366 और जब 26 को मैं 91 से multiply करता हूं तो भी मुझे मिलता है 2366 यानि यहाँ परंद सिंपली कि यह कह सकते हैं कि LHS equal to RHS होता है और हैंस इस तरह से यह verify होता है question number second के इस first part के साथ आज के इस class को मैं over करता हूं अगले class में कुछ और question के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी तब तक तक लिए thank you very much